राम राम एवरीबॉडी, स्वागत है सभी का Vedanta Academy Indore और ankuran इंस्टीट्यूट में। हम लोग Mensuration के क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं और उसमें आज हमारा फोर्थ सेशन है, तो फोर्थ सेशन के क्वेश्चंस हम स्टार्ट करते हैं। अब इसका थ्योरी अगर आपको देखना है ना, तो थ्योरी का जो playlist है वो डिस्क्रिप्शन में लिंक हम डाल देंगे, तो आप उसकी अगर इसकी थ्योरी समझना चाहें कि हम डायरेक्ट फार्मूला कहाँ से ले लेते हैं, बेसिक्स कहाँ से ले लेते हैं, तो थ्योरी आप जाकर वीडियोस में देख सकते हो जो यूट्यूब पर पड़े हुए हैं। लगभग 16 लेक्चर के आसपास थ्योरी है, तो वो आप देख सकते हैं। अब स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, एक वृत्त की त्रिज्या तीन गुनी करने पर नई परिधि अपनी पूर्व परिधि की कितनी हो जाएगी। वो रेडियस को बढ़ा रहा है। अब देखो वो चेंज किस में कर रहा है, आर में। आर से वो क्या कर रहा है, आर से कर रहा है वो थ्री are. और पहले परिधि कितनी होती थी, परिधि अगर पहले देखें तो टू पाई आर ये परिधि होती थी। अब क्या हो जाएगी परिधि, टू पाई आर की जगह कितना हो जाएगा अब थ्री are, तो कितना हो जाएगा ये सिक्स पाई आर हो जाएगा। तो पहले से कितने गुना, दो से हो गई छः, कितने का गुना हो गया, तीन गुना हो गया। और यूं भी आपको हम बार-बार समझाते हैं कि यदि वो आर में चेंज बोले, त्रिज्या में परिवर्तन बोले, या व्यास में परिवर्तन बोले, या परिधि में परिवर्तन बोले, तीनों एक ही बात है। जब त्रिज्या में तीन गुना परिवर्तन हो रहा है तो अपने आप पर, जो परिधि है उसमें भी कितना परिवर्तन होगा, तीन गुना परिवर्तन होगा। अगर वो व्यास में परिवर्तन पूछता तो भी तीन गुना होता। तीनों एक ही जानकारी होती है। तो यहां हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। और ये हम कई बार बोल चुके हैं आपसे, आप ध्यान रखना इस बात को। इसमें वो अर्ध परिधि या अर्ध परिमाप भी वो ले सकता था, हालांकि अर्ध परिमाप अलग है लेकिन कहानी वही होगी, उसमें भी लंबाई यूज होती है, वो कोई भी टर्म यूज करेगा आपके लिए तीनों लंबा, जो लंबाइयां हैं वो सेम रहेंगी। अगला क्वेश्चन, किसी आयत की लंबाई 80 सेंटीमीटर परिमाप वाले एक वर्ग, 80 सेंटीमीटर परिमाप का एक वर्ग है, अगर इसकी परिमाप 80 है तो उम्मीद है 80 को चार बराबर भागों में 20-20 में बांटकर आप ये समझ पाएंगे कि ये एक ऐसा वर्ग होगा जिसकी भुजा 20 है। अब इसकी भुजा 20 है, 80 सेंटीमीटर परिमाप वाले एक वर्ग की भुजा की दोगुनी है। क्या है दोगुनी? आयत की लंबाई। तो आयत क्या बनेगा, बराबर में एक आयत बन जाएगा जिसकी भुजा कितनी है, वर्ग की भुजा की दोगुनी मतलब 40। अब आगे क्या बोल रहा है, यदि आयत की चौड़ाई 20 सेंटीमीटर है, 20 सेंटीमीटर है तो आयत का क्षेत्रफल वर्ग के क्षेत्रफल से कितना ज्यादा है। वर्ग का क्षेत्रफल 20 गुना 20 या भुजा का वर्ग कितना हो जाता है ये 400।
ये 400 बना, यहाँ देखो 40 गुणा 20, चार दूनी आठ, कितना ज़्यादा है ये, कितना ज़्यादा है ये है 400 ज़्यादा, ऑप्शन नंबर सी। कोई समस्या वाली बात नहीं है। अगला प्रश्न, यदि सॉरी एक वर्ग का परिमाप, हाँ जो रिक्वेस्ट थी कि हम टेक्निकल जो टर्म्स हैं वो इंग्लिश में बोला करें, हम डेफिनेटली अब इंग्लिश में बोल दिया करेंगे। पेरीमीटर दे रहा है 44 सेंटीमीटर, परिमाप 44 सेंटीमीटर दे रहा है। रेक्टेंगल का पेरीमीटर, आयत का परिमाप वर्ग के परिमाप के बराबर है, दोनों की परिमाप बाउंड्री कैसी है, सेम है। चलो अच्छी बात है, दोनों की सेम है। अब पिछले क्वेश्चन के जैसे वर्ग का परिमाप 44 है, पेरीमीटर स्क्वायर का 44 है, तो हम तुरंत क्या कर लेंगे, एक स्क्वायर बना लेंगे, वर्ग बना लेंगे, चार से भाग लगाएंगे। स्क्वायर की जो साइड्स हैं, भुजाएं हैं, वो कितनी आ गई, ग्यारह ग्यारह आ गई। ये ग्यारह ग्यारह आ गई, इससे हमें पता चला कि जो आयत का परिमाप भी है वो भी कुछ क्या है, चवालीस सेंटीमीटर का है। ठीक है, आयत की लंबाई वर्ग की लंबाई वर्ग की भुजा से पाँच सेंटीमीटर ज़्यादा है, मतलब जो रेक्टेंगल है ये ग्यारह से पाँच ज़्यादा है, ग्यारह और पाँच कितना होगा, सोलह होगा। ठीक है, और वर्ग और आयत के क्षेत्रफल का योग बताना है, बड़ी अच्छी बात है। ठीक है, बता देते हैं, ये सोलह होगा, सोलह और सोलह कितना हो गया, बत्तीस। वो बोल रहा है पूरी बाउंड्री मिला के, जैसे इसकी बाउंड्री चवालीस है, इसकी बाउंड्री भी चवालीस होगी। इसकी बाउंड्री कैसे निकालते हैं, two of L plus B, ये चवालीस है तो दोनों मिला के कितनी होगी, बाईस, एल प्लस बी मिला के बाईस, एल सोलह है, सोलह है यहाँ जाके घटेगा तो बी कितना बचेगा, छः, तो ये बचा छः। वो बोल रहा है दोनों के क्षेत्रफलों का योग, पिछले क्वेश्चन में दोनों के क्षेत्रफलों का अंतर पूछा था। यहाँ कितना आ जाएगा, एक सौ इक्कीस, यहाँ कितना आ जाएगा, सोलह छक्के छियानवे। तो ये कितना कम है, कितना कम है, माइनस करेंगे इक्कीस और चार पच्चीस। क्या पूछ रहा है, अच्छा योग पूछ रहा है, सॉरी पिछले में अंतर पूछा था, इसमें योग पूछ रहा है। तो ये हो जाएगा छियानवे, इसमें जोड़ोगे सौ जोड़ दो पूरा, फिर चार घटा देंगे, दो सौ इक्कीस, दो सौ इक्कीस में से चार घटा दोगे तो प्लस करने पर कितना आ जाएगा, दो सौ सत्रह, ऑप्शन नंबर ए। इस तरीके से योग निकाला जा सकता है। अगला क्वेश्चन, किसी समलंब का परिमाप, समलंब कैसा होता है, जिसकी आमने सामने की साइड पैरेलल होती हैं, आमने सामने की भुजाएं समांतर होती हैं। सिर्फ इतनी कहानी इसकी रहती है।
का परिमाप 104 है, पूरी बाउंड्री मिला के 104 है, ठीक है, 104 है पूरी बाउंड्री। उसकी दोनों असमांतर भुजाओं की लंबाई 18 और 22 है। 18 और 22 मिला के कितना होगा? 18 और 22 मिला के होगा 40। अगर ये 40 है तो बचा कितना समांतर का? क्योंकि हमारे लिए यूज में क्या आता है, समांतर का आता है यूज में, तो ये बचा चाल, ये 40 हो गया दोनों मिला के, तो समांतर का कितना हो गया 64। तथा उसकी ऊंचाई 16 है, ये है हाइट उसकी 16। तो समलंब का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल में समांतर भुजाओं का योग यूज होता है A plus B. A plus B क्या है, ये ए है और ये बी है, sum of parallel side into height upon two. ये होता है क्षेत्रफल एक समलंब चतुर्भुज का, ट्रेपेजियम का। ये कितना दे रहा है हमें, ये पूछ रहा है हमसे, ए प्लस बी कितना है हमारे पास 64 है और हाइट कितना है हमारे पास 16 है और ये 2, ये हो जाएगा गुणा करके 512, आठ चौक बत्तीस का दो, आठ छंग अड़तालीस, अड़तालीस और चार, अड़तालीस और तीन इक्यावन, पाँच सौ बारह, option number C. Easy question था, ज़्यादा समस्या नहीं, सीधे फॉर्मूले पर बेस्ड था। और ट्रेपेजियम से जितने क्वेश्चंस आते हैं फॉर्मूले पर बेस्ड आते हैं। ट्रेपेजियम में और, अ, समचतुर्भुज रोम्बस, रोम्बस में दोनों के फॉर्मूले ध्यान रखना और पैटर्न ध्यान रखना। क्वेश्चन लगभग फिक्स आता है, वो फिक्स मैच रहता है आप लोगों के लिए। एक उत्तल समबहुभुज के सभी अंतःकोण, एक जो, अ, रेगुलर पॉलीगन है उसके सभी इंटीरियर एंगल का सम कितना दे रहा है, 1080 दे रहा है। बड़ा जाना माना सा क्वेश्चन है। सम कैसे निकालते हो, योग निकालते हो n minus two into one eighty से। ये होता है किसी भी समबहुभुज के अंतःकोणों का योग। और बाह्य कोणों का योग हमेशा क्या होता है, 360, 360, वो याद रखेंगे आप, पिछले लेक्चर में एक क्वेश्चन आया था। फिर ये मिलाकर कितना दे रहा है, 1080। ऐसा क्वेश्चन हम कर चुके हैं ज्योमेट्री में। 18 से इसको काटोगे 6 बार, 2 वहां जाके जुड़ जाएगा, n is equal to क्या हो जाएगा 8, n is equal to 8 आ गया। क्या बोल रहा है, अच्छा प्रत्येक अंतःकोण की माप, n is equal to eight आ गया, n is equal to eight आ गया, तो रिक्वायर्ड हमें चाहिए 1080 को 8 बराबर भागों में बांट दो, आठ एकम आठ हो जाएगा, आठ एकम आठ हो जाएगा, दो बचेगा आठ तीन चौबीस हो जाएगा, बचेगा चार, आठ पंजे चालीस, एक सौ पैंतीस डिग्री, एक सौ पैंतीस डिग्री, ऑप्शन नंबर बी।
यहाँ तक हम क्वेश्चन कर चुके थे, ये ऐड होके यहाँ अपन को दिखा सीटेट 2015 में क्वेश्चन था। कुछ क्वेश्चंस ठीक है, आपको सीखने को जरूर मिलेगा। किसी, आ, यदि किसी समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल 16 रूट थ्री है तो फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, root three upon four A square. ये इसका रिलेशन होता है किसी भी इक्विलेटरल ट्रायंगल के एरिया का, समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल। Sixteen root three, sixteen root three, root three cancel out हो जाएगा, ए स्क्वायर यहाँ जाएगा, ए स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, चौंसठ या सोलह में से चार बाहर आ जाएगा, इसका दो बाहर आ जाएगा, चार दूनी सॉरी चौंसठ ही लिखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ ए स्क्वायर लिख लिया, तो ए बराबर क्या हो जाएगा आठ, भुजा आ जाएगी उसकी आठ। उसका परिमाप जानना चाहता है, पेरीमीटर क्या होती है त्रिभुज का, ए ए ए मतलब बाउंड्री मिला के कितना होगा थ्री ए, तो थ्री इंटू ए मतलब सिक्स एट, आठ दिए चौबीस, twenty four centimetre, option number B. Easy question, जहां रुकना होगा हम रुक के समझ लेंगे। अच्छा ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, चलो ठीक है, एक क्वेश्चन कम हो गया आपका आज का। एक बेलन के पृष्ठीय क्षेत्रफल का चार गुना उसके आधारों के क्षेत्रफल के योग के छह गुने के बराबर। फिर से देखो अच्छा क्वेश्चन आ गया, और ये हम बार बार प्रैक्टिकली समझाते हैं कि जो बेलन होता है, सिलेंडर होता है, उसमें दो तरह के एरिया होते हैं। दो तरह के एरिया कौन से? एक एरिया है ये जो कर्व वाला है, मुड़ा हुआ वाला है, एक तो ये एरिया होता है, दूसरा होता है इसके नीचे जो फ्लैट सरफेस होता है, ये जो फ्लैट सरफेस है, दूसरा एरिया ये है। पहला कर्व्ड सरफेस एरिया, दूसरा फ्लैट, एक नीचे रहता है फ्लैट, एक ऊपर रहता है फ्लैट, और ये कर्व रहता है। अब चलते हैं दोनों के पास। हम इसके फॉर्मूले कैसे ड्राइव करवाना सिखाते हैं। जो मुड़ा हुआ हिस्सा है, ये जो कर्व वाला हिस्सा है, ये स्टार्ट कहाँ से होता है? ये होता है एक सर्कल से। सर्कल से, सर्कल के भी किससे? परिधि से। किससे? परिधि कितनी होती है? टू पाई आर. और जब ये ऊपर की तरफ चला जाता है, यहाँ तक तो ये क्या थी? लाइन थी, लेकिन जब इसको ऊपर की तरफ ले जाते हैं हाइट के साथ, तो ये बन जाता है क्षेत्रफल। आर और एच दो विमाओं का गुणनफल हमेशा क्षेत्रफल होता है। तो ये टू पाई आर एच है, इसे बोला जाता है कर्व्ड सरफेस एरिया। अब फ्लैट सरफेस एरिया, नीचे एक सर्कल ऊपर एक सर्कल। आप बोलोगे सर सर्कल का तो पाई आर स्क्वायर होता है, लेकिन दो बार सर्कल है तो ये क्या हो जाएगा? टू पाई आर स्क्वायर. अब इसने जो दिन दो क्षेत्रफलों की बात की, हमने वो दोनों लिख दिया। अब गुने की जो बात कर रहा है वो देख लेते हैं वापस से। कर्व्ड सरफेस एरिया, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल का चार गुना, इसका फोर टाइम्स इंटू फोर।
आधारों के क्षेत्रफलों के योगफल, मतलब नीचे का फ्लैट एक सर्कल, ऊपर का एक फ्लैट सर्कल मिला के जोड़ के कितना गुना कर दें, छह गुना कर दें और बराबर कर दें सिक्स इंटू टू। ये चार से दो से काट दो, इस दो को काट दिया हमने, पाई से पाई को काट दिया, ये आर दो बार है, एक बार काट दिया हमने, और क्या बचा हमारे पास, चार से ये दो बार और ये तीन बार। अब क्या दे रहा है हमें, यहाँ बचा आर, यहाँ बचा दो, ऊंचाई दे रहा है बारह, ये बचा हाइट बारह, और यहाँ कितना बचा था तीन, तीन से बारह को काटा चार बार, तो आर कितना आ गया, आठ आ गया। अब क्या जानना चाहता है, अब वो जानना चाहता है इसका वॉल्यूम। बड़ा सिंपल सा होता है इसका वॉल्यूम। वॉल्यूम भी किससे बनता है, नीचे सर्कल बना है और इस सर्कल को एच हाइट तक उठा दिया, वो हो जाता है इसकी इसमें स्पेस कितना है, तो स्पेस सर्कल से बनेगा। नीचे जितना सर्कल बना है उसको उस, उस हाइट तक हम देखें तो सर्कल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, कितनी हाइट तक, एच हाइट तक, ये इसका वॉल्यूम होता है। पाई इसमें वैल्यू पुट नहीं कर रहा है तो अपन भी नहीं करते हैं। आर स्क्वायर, आर कितना निकाला है हमने, आर निकाला है हमने एट, तो एट इंटू एट, या हाइट कितना बारह, तो बारह अट्ठे छियानवे, छियानवे का आठ गुना, सौ का आठ गुना आठ सौ होता है, चार का एक्स्ट्रा ले लिया आठ गुना, आठ चौक कितना होता है बत्तीस, घटा देते हैं आठ सौ में से, पहले तीस घटा दो तो पाँच सौ सत्तर बचेगा, दो और घटा दो पाँच सौ अड़सठ बचेगा। आ, वापस से करते हैं इसको, चार घटाना है, बारह अट्ठे छियानवे, छियानवे की जगह हमने सौ का आठ गुना कर लिया, आठ सौ आ गया, लेकिन चार का जो आठ गुना था वो हमने एक्स्ट्रा कर लिया, चार का ही आठ गुना एक्स्ट्रा कर लिया, तो बत्तीस घटाना है हमें आठ सौ में से, तीस घटाओगे पाँच सौ सत्तर बचेगा, दो और घटाओगे पाँच सौ अड़सठ बचेगा, वही बच रहा है, तो ये बनेगा अपना five sixty eight pi, option number D. Seven से, सॉरी सेवन सिक्सटी एट, आठ सौ में से घटाया ना। हाँ, ये लाइव नहीं होता है ना, उसका लॉस है। अगर लाइव होता ना तो आप लोगों की आवाज़ और कमेंट्स धुआंधार तरीके से आते हैं, सर 800 में से घटाए सात सौ अड़सठ आएंगे, पाँच सौ अड़सठ नहीं, पाँच सौ अड़सठ नहीं। लेकिन अच्छी एक चीज़ लगती है जो आप लोग सुधार करते हो ना आ, कमेंट्स में, उससे ये तो लगता है कि हमारी मेहनत को कोई यूज़ कर रहा है, आप लोग पढ़ रहे हो, तो अच्छा है, अच्छे से पढ़ते रहो आप लोग। हम इसी तरह से कोशिश करेंगे अच्छा कंटेंट देते रहे। ये एक और क्वेश्चन देखो अच्छा सा, ओ ए, ओ बी और ओ सी एक घन के एक ही शीर्ष ओ पर मिलने वाली कोरें हैं।
अब यहाँ पर कोर को समझना होगा, जो आ, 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 कोर हिंदी इंग्लिश में कोर ही बोलते हैं। अब कोर को हम समझें किनारा, किनारा, किनारे हैं और वर्टेक्स, शीर्ष वर्टेक्स हैं। तो हम समझे, हमने इस इसको समझाने के लिए बॉक्स लेकर हम आए थे। इन्हें पहाड़, इन्हें बोला जाएगा क्या, किनारा। ये किनारा होते हैं और ये शीर्ष होते हैं, जो कॉर्नर होते हैं ये वर्टेक्स होते हैं। अब वो बोल रहा है हमसे ओ ए, ओ बी और ओ सी। अब ये है तो क्यूब, क्यूबाइड जैसा है ये, लेकिन क्यूब कंसीडर करके चलना है आप लोगों को। यदि प्रत्येक की ओ ए, ओ बी और ओ सी एक घन के एक ही शीर्ष ओ पर जाके मिलते हैं, एक ही पॉइंट पर जाके मिलते हैं, तो हम क्या कंसीडर कर लें, ये इस पॉइंट पर जाके मिल रहे हैं, इस तरह से कुछ देखो, इस तरह से ओ पॉइंट पर जाके मिल रहे हैं। ये एक और ले लिया, यहाँ से ये ले लिया, ये खींच दिया हमने, और एक यूं इस तरह से। अब एक बार हम पकड़ लेते हैं, फिर आप लोग समझ लेना। आ जाओ यार, हाँ, ये इस तरह से हैं, ये ओ पॉइंट पर मिल रहे हैं तीनों आके। अब यहाँ है ओ पॉइंट, ठीक है, यहाँ ओ पॉइंट है, ये तीनों आके यहाँ मिल रहे हैं। ये ए ले लिया हमने, ये बी ले लिया, ये सी ले लिया। अब यहाँ से सी, ये बी और ये ए, और यहाँ पर ओ ले लिया अपन ने, ये ओ ले लिया। अब वो बोल रहा है, आगे क्या बोल रहा है, यदि प्रत्येक की लंबाई ए है, जब क्यूब है तो ए ही होगी, घन है तो ए ही होगी, तो ट्रायंगल ए बी सी का क्षेत्रफल कितना है। अब ए बी सी को मिलाना है। अब ए बी सी को कैसे मिलाओगे, आप मिलाओगे इसे यहाँ से मिलाओगे, इसे यहाँ से, यहाँ से यूं मिलाओगे, देखो बी को ए से मिलाओगे हवा में, यूं मिलाओगे, फिर ये मिलाओगे और नीचे से जाकर ए और सी को मिलाओगे। जब इसको यूं मिलाओगे तो ये क्या है, एक विकर्ण, और यहाँ जो बी है इसे यूं मिलाओगे तो ये भी क्या है, एक विकर्ण, और नीचे ए से सी को मिलाओगे तो वो भी क्या होगा, एक विकर्ण होगा। हाँ, ये पढ़ने में नहीं आएगा आपको, नीचे ए है और इधर सी है, इन दोनों को मिलाओगे तो ये भी क्या है, विकर्ण है। तो तीन विकर्ण से क्या बन रहा है, सॉरी तीन कर्ण से क्या बन रहा है, एक समबाहु त्रिभुज बन रहा है। अब अगर एक फेस लें, एक फलक लिया हमने, अगर हम इसके फेस की बात करें, अगर हम इसकी बात कर रहे हैं कि हम बी और सी को मिला रहे हैं, फिर ए और बी, बी और सी को मिला रहे हैं, बी और ए को मिला रहे हैं, जब हम इसको मिलाएंगे तो ये क्या है, इसका इस तरह से बनेगा ये, और ये ए है, ये ए है, तो ये क्या होता है, A root two, A root two. और ये आपको याद कर लेना चाहिए और देखते रहोगे आपको याद हो जाएगा ये। अभी तो फोर्थ पार्ट है, सात पार्ट इसके आने हैं, फिर उसके बाद एडवांस प्रैक्टिस हम करेंगे और पीछे आप देखोगे तो आपको याद हो जाएगा। ये ए रूट टू है, तो जो तीनों साइड्स हैं, तीनों विकर्ण भी, कर्ण जो होंगे वो ए रूट टू होंगे, तो इसकी जो साइड्स हैं वो कितनी आ जाएंगी, A root two, A root two और ए रूट टू। बस अब आपका काम हो गया।
अब थ्री डी ये जो आप देख रहे हैं मोबाइल में ये टू डी है और टू डी में थ्री डी को समझाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, इसीलिए थ्री डी मूवीज़ अलग आती हैं। उनके लिए जो ग्लासेस है थर्ड डायमेंशन वो अलग से डालते हैं। जो आपकी आंखें हैं वो थ्री डी देख सकती हैं, लेकिन जो स्क्रीन है वो टू डी होता है जिसमें लंबाई और चौड़ाई रहती है, चाहे आप इसे ऊंचाई बोल लें, बस दो ही डायमेंशन रहती हैं। अब A root two, A root two, A root two sides हैं इसकी, इसका एरिया क्या होगा? इसका एरिया होता है root three by four side square, side का स्क्वायर। तो root three by four side कितनी आई है इसकी? A root two, A root two का स्क्वायर। तो ये बन जाएगा अपना टू बन जाएगा ये, और इससे कैंसिल आउट करोगे दो बार ये कट जाएगा तो ये बचेगा रूट थ्री ए स्क्वायर बचेगा और नीचे बचेगा टू, क्योंकि वो कैंसिल आउट हो गया। तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। अच्छा क्वेश्चन था, अच्छा पूछा गया क्वेश्चन यूपी टेट 2014 का। अब चलते हैं आगे। हरियाणा का क्वेश्चन है, एक वृत्त का क्षेत्रफल ए है, इसकी त्रिज्या आर है और उसकी परिधि सी है, तो तीनों में रिलेशन पूछा है। ठीक है, वृत्त का क्षेत्रफल ए इज इक्वल टू होता है pi r square, pi r square. अब पाई आर स्क्वायर में ए इज इक्वल टू हमें यूज करना है, पाई को हटाना है। देखो कहीं पाई नहीं दिख रहा है, पाई नहीं दिख रहा है तो हम कैसे हटा सकते हैं? हम सिर्फ क्या लिख सकते हैं, आर इंटू आर लिख सकते हैं, यही लिख सकते हैं हम। अब ये पाई आर है, पाई आर तो हमें यूज नहीं करना है, वो क्या बोल रहा है, उसकी परिधि सी है, परिधि का यूज करना है, सभी जगह पर सी का यूज कर रहा है। और C is equal, C is equal to क्या होगा, सरकमफेरेंस इज इक्वल टू क्या होगा, टू पाई आर, ये उसकी परिधि होती है टू पाई आर. तो यहाँ मैं टू चाहिए तो हम तो ज़बरदस्ती कर लेते हैं, ऊपर टू डाल देते हैं, नीचे टू डाल देते हैं, या यहाँ दो का गुणा कर देते हैं, यहाँ भी कर देते हैं, ये अच्छा लगेगा, हम दोनों तरफ दो से गुणा कर देते हैं। तो इस टू पाई आर की जगह क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो two A is equal to क्या होगा, सी आर। अब देख लेते हैं, इस फॉर्म में दे रहा हो तो अच्छी बात है, नहीं तो इधर उधर, हाँ दे ही रहा है, इसी फॉर्म में ही दे रहा है, सीधे सीधे answer two A is equal to R C या सी आर एक ही बात है। अगर वो नहीं देता तो इसको इधर उधर भेजकर अपन देख लेते, मैच कर लेता। तो ऐसे जो क्वेश्चंस आते हैं ना, ये थोड़ा सा हिम्मत करने वाले क्वेश्चंस आते हैं कि इसमें हम क्या कर दें, ये तो हमें आएगा ही नहीं, तो डरना नहीं, आप बस लिखोगे और रास्ते मिलते जाएंगे। हम एक बात बहुत अच्छी बताते हैं आप लोगों को, और ये जो हमारी प्रैक्टिकल लाइफ है उसके लिए भी हमेशा सच होती है, और हमने इसको कई बार आजमाया है, अपनी व्यक्तिगत ज़िंदगी में कई बार आजमाया है कि जब हमें रास्ते नहीं दिखते ना तो हमें लगता है कि हम कहाँ जाएं, क्या करें, लेकिन आपने जो तय किया है अगर आप उस तरफ आगे बढ़ते हैं तो निश्चित रूप से आपको रास्ते दिखते हैं।
जैसे आप किसी अनजान जगह पर जाना शुरू करें, आप आगे बढ़ते जाएंगे, आपको रास्ते मिलते जाएंगे, भले वो पूछ कर मिलें लेकिन आपको रास्ते मिलते जाएंगे। तो बढ़ते जाना आपका काम है, रुकना नहीं है और डरना नहीं है क्वेश्चन देखकर। बस करने की कोशिश करो, हो सकता है आगे अगर ये ऐसे क्वेश्चंस बनेंगे आपको कितना विश्वास मिलेगा, आपको खुद पर भरोसा बढ़ेगा, तो बहुत सारी समस्याएं वहां से सॉल्व हो जाती हैं, आपका दिन बनेगा। और दिन से ही क्या होगी, दिन और दिन और दिन मिलाकर होते हैं वर्ष, महीने, जिंदगी। तो जिंदगी जीने के लिए छोटी-छोटी खुशियां इकट्ठी करना है हमें। चलते हैं आगे, अगला क्वेश्चन, एक गोले की त्रिज्या को 20% घटाने पर उसका आयतन कितना घटेगा? रेडियस को कितना घटा रहा है वो 20%, लेकिन पूछ किसका रहा है, आयतन का। अब ये ध्यान रखना है हमें, आयतन पूछ रहा है तो आयतन कितना होता है, गोले का आयतन four by three pi R cube. अब देखो ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, इनमें कोई भी चेंज नहीं होगा। हम कई बार बात कर चुके हैं, हजारों बार बात कर ली हमने, R into R into R, ये R into R into R है, ये तीन बार आर है, मतलब जो चेंज होगा वो कितनी बार होगा, तीन बार चेंज होगा, और कितना, ट्वेंटी परसेंट, बीस प्रतिशत की कमी। करते हैं, किससे आता है सॉल्व करना आपको, आपको आता है x plus y plus X Y upon hundred से, इससे आता है तो आप इसी से सॉल्व करके देख लो। इससे सॉल्व करने हम चलते हैं, x के और y की दोनों की जगह हमें क्या पुट करना है, दोनों की जगह हमें माइनस ट्वेंटी पुट करना है। तो माइनस ट्वेंटी डालेंगे हम, माइनस का बीस, माइनस का बीस और plus minus twenty into minus twenty upon hundred, दोनों जीरो कट गए, बीस और बीस कितना होगा, माइनस का चालीस, दो दूनी चार, लेकिन किसका, प्लस का। अल्टीमेटली कितना बचा, प्लस का छत्तीस, सॉरी माइनस का छत्तीस। अभी दो सॉल्व किए हमने, इनसे सॉल्व करके आया है माइनस का छत्तीस, इसे इसके साथ सॉल्व कर देते हैं। चलते हैं वापस से सॉल्व करते हैं, माइनस एक्स की जगह माइनस छत्तीस और वाई की जगह माइनस का बीस, माइनस का छत्तीस गुणा माइनस का बीस बटा सौ। पॉइंट में दे रहा है, अपन पॉइंट में चलेंगे। छत्तीस और बीस कितना होगा, माइनस का फिफ्टी सिक्स। अब ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, छत्तीस दूनी बहत्तर, और आपको इसे नहीं काटना है, से-, अ, सेवेंटी टू, और सेवेंटी टू की जगह आपको क्या लिखना है, सेवन पॉइंट टू। पहले सात घटा दो, छप्पन में से सात घटाओगे कितना बचेगा, बचेगा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन में से पॉइंट टू घटा दो, फोर्टी एट पॉइंट एट, माइनस का फोर्टी एट पॉइंट एट।
ऑप्शन नंबर डी ये दिख रहा है हमें। आप सॉल्व करोगे आप समझ जाओगे, ये कैलकुलेशन भी आसान है। तो ये अपना आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलें। एक आयत की लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात दो अनुपात एक है और परिमाप साठ है। सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर हम इन दोनों को जोड़कर देखें या एक्स से ही कर देते हैं, बहुत सिंपल सा एक्स से कर देते हैं। एक्स से करेंगे तो क्या होगा, two x plus x, two into दो गुणा लंबाई धन चौड़ाई बराबर कितना है, साठ है, तो ये हो जाएगा तीस। दूसरा तरीका हम अभी बताने वाले हैं कि दो लाइन में आप कैसे कर देते। तीन एक्स बराबर तीस, तो एक्स बराबर कितना, एक्स बराबर हो जाएगा दस। क्या जानना चाहता है वो, आयत का क्षेत्रफल। अगर x 10 है तो ये 20 और 10 होगा, 20 और 10 होगा तो क्षेत्रफल क्या बनेगा, 20 और 10 का क्षेत्रफल डायग्राम से ही कर देते हैं अपन। 20 और 10 का कितना हो जाएगा आंसर, 200, ये हो जाएगा। अब चले हम यूनिट से, अगर आप क्षेत्रफल निकालने जाते तो आपसे गलती होती, क्योंकि क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई और चौड़ाई का गुणनफल। यहाँ अगर यूनिट के हिसाब से जो आप गलती कर सकते थे, यूनिट के हिसाब से आप क्या करते, यहाँ तो आप ले लेते परिमाप क्या होगी, दो बार लंबाई आएगी, दो बार चौड़ाई आएगी, दो और दो चार और दो ये आएगा छः। छः यूनिट कितना दे रहा है हमें, छः यूनिट दे रहा है साठ। बहुत अच्छी बात है, छः यूनिट साठ दे रहा है। एक यूनिट क्या हो जाएगी, दस सेंटीमीटर हो जाएगी। पूछ क्या रहा है हमसे, दोनों का गुणा करके लंबाई गुणा चौड़ाई, दो गुणा एक कितना होगा, दो यूनिट, और दो यूनिट निकालोगे कितना हो जाएगा बीस, और आ कितना रहा है क्षेत्रफल दो सौ, और आपका कितना आ जाता है यहाँ से दो यूनिट बीस आ जाती है। वो इसलिए क्योंकि रेशियो की मिस्टेक हो जाती, तो आप उस चीज़ को ध्यान रखेंगे थोड़ा सा। यहाँ सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, इसमें भी होगा वो, इसमें भी होगा, तो बेहतर होगा कि फिर हम उसे किससे कर लेंगे, भुजाओं से कर लेंगे। एक यूनिट दस हो जाएगा, ये बीस हो जाएगा, तो क्षेत्रफल आप निकाल लेंगे फिर दस गुना बीस से दो सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। इसमें बस यूनिट से आप नहीं करना, बस इतना समझाना था कि नहीं आप यूनिट का भी गुणा करके क्षेत्रफल को बता दो, वैसा नहीं करना, बस ध्यान रखना आप लोग। जल्दी जल्दी में फ्लो में हम चले जाते हैं, लेकिन आप चले जाओगे ऑप्शन नहीं देगा वो। वैसे एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा जिसकी भुजा ते सिक्सटीन है, इससे पहले शायद सिक्सटीन रूट थ्री था, तो सिंपल सा ही क्वेश्चन है। Root three by four A square, ये कितना दे रहा है वो हमें, ए दे रहा है sixteen, root three by four और सोलह दे रहा है, तो ये हो जाएगा सोलह गुना सोलह, चार से कटेगा चार बार, सिक्सटी फोर रूट थ्री।
Sixty four root three, option number D. बस लिखना था तो लिख दिया। एक समद्विबाहु त्रिभुज एबीसी के आधार की लंबाई 48 है तथा इसका क्षेत्रफल एक सौ अड़सठ है। एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, वो बेस अलग दे रहा है, बेस अनइवन साइड दे रहा है, ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है। अब इसमें वो बोल रहा है पूरा जो बेस है वो कितना है, 48 है। 48 आपको ये समझा दिया जाए, जो बेस होता है इस बेस पर अगर ये दोनों साइड बराबर हैं, परपेंडिकुलर डालोगे, लंब अगर आप डालोगे तो जो शीर्ष लंब होगा इन दोनों के रेशियो में इसे बांटता है नीचे वाली साइड को, ध्यान रखना, इन दोनों के रेशियो में इसे बांटेगा। अब इन दोनों का रेशियो क्या है, जब ये दोनों बराबर ही हैं तो ये रेशियो भी कैसा होगा, बराबर ही होगा। ये परपेंडिकुलर हो गया इस पर, अब हम बोल सकते हैं परपेंडिकुलर भी है और मीडियन भी है, दोनों है, माध्यिका भी है, लंब भी है और माध्यिका भी है यहाँ। और ये आपको ज्योमेट्री की थ्योरी में समझ में आएगा और हम क्वेश्चंस करेंगे बहुत सारे, आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। इसका क्षेत्रफल एक सौ अड़सठ है, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, 24 और 24 हो जाएगा, ये 24 और 24 में बढ़ जाएगा, ए बी सी और इसे हम ले लें डी। इसकी समान भुजाओं में से एक की लंबाई कितनी है, दोनों में से किसी की भी बता देंगे हम। अब हमें क्या दे रहा है, वो दे रहा है हमें क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल का यूज करना है, base into height one upon two, क्षेत्रफल क्या होता है one upon two base into height, base कितना 48 और हाइट कितना एच लिख लिया हमने, ये दे रहा है 168। दो से काटेंगे हम कितनी बार, 24 बार, और 24 से कितना करेंगे हम, 7 बार, ये 7 बार हो जाएगा। तो h is equal to क्या आ जाएगा, 7 आ जाएगा। जब h is equal to 7 आ गया, ये हाइट 7 आ गई, तो अब हमारे लिए काम आसान है पाइथागोरस लगाना। अगर हम इसमें पाइथागोरस लगाएं तो A C square is equal to base कितना 24 का स्क्वायर और हाइट कितनी 7 का स्क्वायर, 24 का वर्ग 576 और ये उनचास फोर्टी नाइन, दोनों के जोड़ोगे कितना हो जाएगा 625। ए सी स्क्वायर बराबर 625, तो ए सी कितना हो जाएगा 25। 625 किसका वर्ग, 25 का वर्ग, तो एक भुजा कितनी आ गई 25 आ गई। यही तो जानना चाहता था हमसे, ऑप्शन नंबर डी। किसी एक, अ, लेक्चर हमने रिकॉर्ड किया था, उसमें आप लोगों ने देखा होगा आंसर ए ए ए आते जा रहे थे, यहाँ डी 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 आते जा रहे हैं, तो ये मात्र एक संयोग है। किसी एक वर्ग का क्षेत्रफल किसी एक वृत्त के क्षेत्रफल का 16 बटा पाई है, ऐसा क्वेश्चन एक बार और कर चुके हैं हम, तो रिपीट होते हैं क्वेश्चंस। आ, किसी एक वर्ग का क्षेत्रफल ए स्क्वायर वृत्त के क्षेत्रफल का, वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर का सिक्सटीन अपॉन पाई है। पाई से पाई उड़ा दिया, स्क्वायर रूट ले लें दोनों तरफ, ए बचेगा और ये बचेगा आर और ये बचेगा फोर। तो वर्ग की भुजा और वृत्त के व्यास में अनुपात बताओ। तो पहले तो त्रिज्या में निकाल लेते हैं, व्यास में बाद में निकालेंगे। इसको नीचे ले आते हैं ए अपॉन आर, ये बचा four is to one. Are की जगह क्या करना है, टू are दोनों तरफ नीचे दो से गुणा कर देते हैं, यहाँ भी दो लिख देते हैं, यहाँ भी दो लिख देते हैं। तो ए अपॉन टू आर कितना बचेगा, two is to one, two is to one, two is to one. अच्छा, ये क्वेश्चन तब होता जब इसमें ऑप्शन के तौर पर फोर इस टू वन होता, क्योंकि यहाँ पर फोर इस टू वन आ रहा था ए और आर का वैल्यू, तो फोर इस टू वन में ये अच्छा बन जाता। जो लोग ध्यान देते उनका सही होता, जो नहीं देते उनका गलत हो जाता। क्वेश्चन सी टेट में पूछा गया, ठीक है। क्वेश्चन चलते हैं हम आगे। एक मानचित्र का स्केल एक को, आ, सॉरी दस हजार को कितना लिख रहा है, वो एक लिख रहा है, मतलब चार जीरो हटा रहा है वो, तब जाके वो एक लिख रहा है। कुछ भी होगा उसमें से चार जीरो हटा के वो लिखेगा। इस स्केल का सिंपल सा मतलब ये होता है। मानचित्र में एक को दस लिख रहा है, दस सेंटीमीटर लिख रहा है, इतने सेंटीमीटर था तब वो एक लिख रहा था, अब कितना लिखा है दस, मतलब इसके चार जीरो उड़ाए हैं उसने, चार जीरो उड़ाए हैं और इसके भी चार जीरो उड़ाए हैं कि माप के एक आयताकार क्षेत्र के रूप में दिखाया गया इस जंगल का वास्तविक, वास्तव मतलब वास्तविक लिखना होगा तो वो वापस लाने पड़ेंगे जीरो, हम वापस ले आते हैं, दे देते हैं उसको। दस के चार जीरो वापस दे दिए हमने इसको, सौ के चार जीरो वापस दे दिए उसको हमने, ये हमने लिख दिया वास्तविक। लेकिन हमने ये किसमें लिखा है, centimetre into centimetre, centimetre square में लिखा है। क्वेश्चन हमसे किसमें पूछ रहा है, किलोमीटर स्क्वायर में। जब सेंटीमीटर को किलोमीटर में चेंज करना होगा तो पहला काम हमारा क्या होगा, कैसे हम चेंज करेंगे। देखो सेंटी का मतलब होता है माइनस का टू, डेसी का मतलब होता है एक बार भाग लगाया आपने दस से, सेंटी का मतलब दो बार और मिली का मतलब तीन बार, और सेंटी का मतलब क्या होता है, दो बार भाग लगाया, एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर। तो सौ सेंटीमीटर लिखा हुआ है, आप उसे क्या लिखेंगे, सौ सेंटीमीटर को आप क्या बोलते हैं, एक मीटर बोलते हैं। मतलब सेंटीमीटर से मीटर में जाने में आपने दो जीरो क्या कर दिए, उड़ा दिए। तो सेंटीमीटर से मीटर तक जाना है अपन को, अपन क्या करेंगे, दो जीरो कम कर दिए। जब मीटर से किलोमीटर, किलो का मतलब ही क्या होता है, तीन जीरो, तो तीन जीरो और कम कर देंगे क्योंकि किलो लिख रहे हैं हम, तो तीन और दो कितने, पांच जीरो कम करने पड़ेंगे, मतलब पांच जीरो से भाग लगेगा। तो इस सेंटीमीटर को चेंज करने के लिए पांच जीरो से भाग, इस सेंटीमीटर को चेंज करने के लिए पांच जीरो से भाग। अब ये भी किलोमीटर में, ये भी किलोमीटर में, आंसर किसमें आएगा, किलोमीटर स्क्वायर में, जो ये चाहता है। पांच जीरो उड़ा देते हैं, ये पाँच के पाँच उड़ जाएंगे, बचा कितना, दस किलोमीटर स्क्वायर। ये इसका एरिया है। Option number A. Answer change हो गया, डी से ए आ गया, तो ये अपना आंसर बनेगा। ये क्वेश्चन बस समझ का था, यूनिट्स का। किसी आयताकार बक्से ए की आंतरिक लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई क्रमशः बीस, अठारह और पंद्रह है तथा बक्से बी की अठारह, बारह और पाँच है। बक्से ए का आयतन बक्से बी के आयतन का कितने गुना है? अपन मान लेते हैं बक्से बी के आयतन का अठारह, बारह और पाँच का एन गुना कितना है, बीस, अठारह और पंद्रह है। सॉल्व कर लेते हैं, अठारह से अठारह कट जाएगा, फिर पाँच से ये काटोगे चार बार, चार से बारह को काटा तीन बार, तीन से पंद्रह को काटा पाँच बार, और n is equal to कितना आ गया, पाँच गुना है, तो n is equal to five, option number B answer. अगला सवाल, बयालीस घनों को जिनमें से प्रत्येक की भुजा एक सेंटीमीटर है एक साथ चिपकाकर एक ठोस घनाभ बनाया जाता है। यदि इस घनाभ के आधार का परिमाप 18 सेंटीमीटर हो तो इसकी ऊंचाई कितनी होगी? देखो 2014 का सीटेट का क्वेश्चन है और बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बेहतरीन, काफ़ी हद तक इसको ओपन छोड़ा गया सोचने के लिए कि आप सोचें बयालीस घने आप जोड़ें, नीचे परिमाप कितना दे रहा है, वो 18 दे रहा है परिमाप। अब नीचे परिमाप 18 कैसे हो सकती है? परिमाप क्या होती है, पूरी बाउंड्री मिला के वो 18 बोल रहा है। अब बाउंड्री मिला के वो 18 बोल रहा है, अब बनेगा क्या, नीचे आयत बनेगा, नीचे आयत बनेगा, ये लंबाई, ये लंबाई और ये चौड़ाई मिलाकर वो कितना बोल रहा है, 18, two of L plus B मिला के वो बोल रहा है 18, मतलब एल प्लस बी मिला के कितना है, 9। यूं चले जाओ और यूं आ जाओ, इसमें से देखो ये पार्ट, ये पार्ट मिला के कितना है 9, क्योंकि पूरा कितना है बाउंड्री 18 है, और 42 घन में जिसमें से प्रत्येक भुजा एक है, एक एक यूनिट के हिसाब से काम हो रहा है, तो फिर यहाँ पर और यहाँ पर मिला के कितने बक्से हैं टोटल, 9 बॉक्स रखे हुए हैं, 9 क्यूब रखे हुए हैं, और टोटल मिला के कितने रखे हैं नीचे 18। ये कैसे हो सकते हैं, यहाँ यहाँ 9 क्यूब कैसे रखे जा सकते हैं? अब आप देखना इन दोनों पे मिला के 9 क्यूब, 1 प्लस एट इससे रखेंगे, two plus seven, three plus six, four plus five, बस इससे बाद, इसके बाद कोई कंडीशन नहीं बनेगी, सिर्फ यही कंडीशन बनेगी। और परिमाप कितना है उसका, नीचे का है 18। अब अपन इसको बनाते हैं 1 और 8, हम 1 और 8 कैसे, यहाँ 8 रखें और यहाँ 1 रखें, और टोटल बॉक्स कितने हमारे पास? बयालीस। हमने यहाँ आठ रखा, यहाँ एक बॉक्स रखा, एक बॉक्स, तो आठ और ये मिला के आठ दूनी सोलह और दो अठारह, ये तो हो गए। ये कहानी कैसे बन जाएगी? आपने यूं आठ बॉक्स रख दिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, हाँ ये ये आपने आठ बॉक्स रख दिए, यूं आठ बॉक्स और यूं एक बॉक्स हो रहा है काउंटिंग में। ये आपने आठ बॉक्स रखे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब देखो इसका परिमाप आप निकालोगे, आठ और आठ सोलह सत्रह अठारह, परिमाप अठारह। लेकिन आठ आठ के पहाड़े से जब आप ऊपर रखते जाओगे तो ये बयालीस कभी नहीं होगा। मतलब जो पहला वाला ऑप्शन है वो पूरी तरह से गलत। आठ यूं जाएं, एक यूं जाएं, आठ यूं गए, एक यूं गए, ये तो दिख रहा है, लेकिन ऐसे ऐसे अगर आठ बॉक्स हम ऊपर रखेंगे तो हमारा काम नहीं बनेगा, बयालीस बॉक्स नहीं हो पाएंगे यूज़। फिर चलते हैं दो और सात पर। हम सात यूं जमाते हैं, हमने सात जमाए यूं यूं कर देते हैं, एक दो तीन चार, एक दो एक दो तीन चार पाँच छः, एक और ले लिया सात। सात यूं गए, दो यूं गए, सात और दो नौ, और सात सोलह और दो अट्ठारह हो गए। बॉक्स कितने हो गए? बॉक्स हो गए सात दूनी चौदह, चौदह चौदह चौदह, कितने हो जाएंगे? बयालीस। इससे हमारा काम बन रहा है, दोनों कंडीशंस को वो सेटिस्फाई कर रहा है। नीचे का परिमाप 18 हो रहा है और जो बॉक्स हैं वो 42 यूज हो रहे हैं, तो इससे हमारा काम बन रहा है। इससे भी नहीं बनेगा, इससे भी नहीं बनेगा। छः और तीन पर रखोगे बॉक्स कितने आ जाएंगे? 18। 18 दूनी छत्तीस, अठारह तीन चौवन, बॉक्स ही नहीं बचेंगे हमारे पास, बनेगा ही नहीं। फिर चार और पाँच, चार पंजे बीस, बीस दूनी चालीस, दो बॉक्स फिर बचेंगे। अगला बिल्ड, अगला लेवल बनाओगे तो बीस तीन साठ की ज़रूरत पड़ेगी, नहीं बनेगा। सिर्फ किससे बन रहा है? इस कंडीशन से बन रहा है। तो इस तरह से बनेगा। क्या बोल रहा है? इसकी ऊंचाई कितनी होगी? एक, और एक के बाद चौदह अगले पर, चौदह अगले पर, मतलब ऊंचाई कितनी हो जाएगी इसकी? तीन। ऊंचाई हो जाएगी इसकी तीन, मतलब ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर बनेगा। ये क्या हो जाएगा? सात और दो इसकी इस तरफ और एक डायमेंशन छूट जाएगा, तो वो हम यहाँ से ले लेते हैं या इसको एच छोड़ देते हैं। ये कितना हो रहा है टोटल? सॉरी, बयालीस घन है, एक सेंटीमीटर भुजा है, हाँ, तो इससे हाइट हमें कितना मिल जाएगी, सीधे उसकी कैलकुलेशन पे ना जाके हाइट हमें सीधा कितना दिख रही है यूज़ करके तीन, क्योंकि ये वॉल्यूम का क्वेश्चन ना होकर ये काउंटिंग पर क्वेश्चन ज़्यादा जा रहा है, तो हाइट कितनी बन जाएगी इसकी, तीन बन जाएगी। और हमें लग रहा है हम पर्याप्त समझा चुके हैं, ज़्यादा करेंगे घोच-पोच हो जाएगा सब। एक समलंब के आकार के खेत का क्षेत्रफल 720 है। अब तो समलंब आपको याद हो चुका है, ट्रपेजियम। ट्रपेजियम मतलब होता है आमने सामने की साइड पैरेलल, और इसका एरिया क्या होता है, सम ऑफ पैरेलल साइड्स, समांतर भुजाओं का योग, समांतर भुजाओं का योग गुना हाइट और नीचे दो, ये क्षेत्रफल होता है इसका। हम हंस इसलिए रहे हैं कि अब ये ना आपकी जुबान पर आ जाएगा, रात में भी कोई पूछे तो याद ही हो जाएगा। ये कितना दे रहा है, 720 दे रहा है, जो दे रहा है पहली लाइन में वो लिख दिया अपन ने। दो समांतर भुजाओं के बीच की दूरी 20 है, मतलब एच कितना दे रहा है 20, उनमें से एक समांतर भुजा 35 है, ये 35 दे रहा है। दूसरी समांतर भुजा पूछ रहा है 35 प्लस बी, और ये कितना एच दे रहा है 20 और ये दे रहा है 2, बराबर 720। जीरो काट दो, ये 2 काट दो, 35 यहाँ जाएगा, घटेगा तो बी बराबर क्या आ जाएगा सैंतीस, thirty seven, option number A. Simple question. अगला क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन फिलहाल का, यदि मद ए का मूल्य बी के मूल्य से 25% कम है, अगर हम ए और बी की बात करें, इंफॉर्मेशन किसके बारे में दे रहा है, इंफॉर्मेशन दे रहा है वो ए के बारे में, ए का मूल्य किससे कंपैरिजन करके, बी से। अब परसेंट में क्वेश्चन है, जिससे भी कंपैरिजन करेगा वो कितने परसेंट होगा, टोटल 100% होगा। तो बी कितना है 100, 100 से कितना कम, 25 कम, मतलब है कितना ये 75, तो कितना हो जाएगा 3/4। ए अगर 3 होगा तो बी कितना होगा 4। क्या जानना चाहता है, ए के मूल्य से, सॉरी बी का मूल्य ए के मूल्य से किसके बार, जब बारे में जानकारी चाहता है वो अधिक या कम के बारे में जानकारी, अधिक या कम मतलब डिफरेंस की जानकारी चाहता है वो। अब किसके डिफरेंस की, बी का मूल्य, बी का मूल्य, बी, बी का मूल्य कितना अधिक है, कितना अधिक है, देखो बी, बी कितना ज्यादा है, एक ज्यादा है, किससे, ए के मूल्य से, जिससे तुलना करता है वो हमेशा नीचे लिखा जाता है, तो किससे, 3 से, इंटू हंड्रेड, तो ये हो जाएगा वन बाय थ्री का मतलब thirty three one by three percent. और ये बोलकर बताना ट्रिक के फॉर्म में नहीं बताने का रीज़न ये है, आप लोग टीचर्स हैं, आपको पता होना चाहिए बेसिक्स क्या है।
तो जिससे कंपैरिजन करते हैं वो नीचे, जिसके बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं वो हमेशा ऊपर लिखा जाता है। ये आप ध्यान रखेंगे, समझ के रखेंगे। तो फिलहाल इस सेशन में ये थे हमारे क्वेश्चंस। उम्मीद है आप कुछ नई चीज़ें, अच्छी चीज़ें सीखे होंगे और आपका जो रिवीजन है वो भी सफिशिएंट हुआ होगा। तो फिलहाल इस सेशन में इतना ही, और याद रखना 20 क्वेश्चन हम लॉजिकली लेके चल रहे हैं, सफिशिएंट है हमारे लिए। तो इस सेशन में इतना रखेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में नए क्वेश्चंस के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद, राम राम सभी को, थैंक यू।